नमस्कार दोस्तों, रहस्यमय ज्ञान में आप सभी का स्वागत है। मित्रों, हम आपको बताएंगे शनि पीड़ा निवारण हेतु यंत्र के बारे में। जी हाँ दोस्तों, कई बार आपने देखा होगा कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके ऊपर शनि की साढ़े सती लगी रहती है और वह शनि ग्रह के कारण बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं। और दोस्तों, उनको बहुत ज़्यादा बताया जाता है कि जो शनि देव होते हैं, अगर किसी के पीछे पड़ जाएं तो दोस्तों उसका बेड़ा गर्क हो जाता है। और साढ़े सती इतनी विकट होती है कि दोस्तों इंसान का जीना दूभर हो जाता है। तो दोस्तों, क्या सचमुच जो शनि ग्रह है अपने आप में बहुत ही ज़्यादा क्रूर ग्रह है? क्या सचमुच जो साढ़े सती की जो एक जो धारणा है वो सत्य है? क्या साढ़े सती से बचे जाने का कोई उपाय है? तो दोस्तों चलिए हम आपको बताएंगे साढ़े सती से कैसे उपाय पाएं, शनि देव की कृपा कैसे पाएं और शनि देव की महिमा क्या है। तो दोस्तों, आपने सुना ही होगा कईयों से कि शनि की ढैया, शनि शनि की साढ़े सती जिन भी राशियों पर पड़ जाती है तो दोस्तों समझ लीजिए कि उन लोगों का जीना दुर्भाग्य हो जाता है। उनके जीवन में तरह तरह की परेशानी, समस्या, बेरोजगारी, बीमारी, ठीक है दोस्तों, और इसके जैसी अनेकों समस्याएं आती रहती हैं। तो दोस्तों, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, जो शनि देव हैं वह न्याय के देवता हैं। जी हाँ दोस्तों, जो जैसा कर्म करता है उसको वैसा वो फल प्रदान करते हैं। शनि देव कोई क्रूर नहीं है, वह न्याय के देवता हैं। जो गलत करता है वो उसको दंडित करते हैं। ध्यान रखना एक चीज़ को, क्योंकि न्याय का कार्यभार अब शनिदेव के हाथ में है। शनिदेव दोस्तों बहुत ही अच्छे हैं, देवता हैं। अगर आप उनको हर शनिवार को सरसों के तेल का दिया जलाते हैं, उसमें काले उड़द की दाल डाल करके हर शनिवार, हर मंगलवार पीपल पेड़ के नीचे, अगर मंदिर नहीं है तो पीपल पेड़ के नीचे उनके नाम से जलाइए, आपका कल्याण होगा और जो साढ़े सती होगी वह ठीक हो जाएगी। और सही जो शनिदेव की महिमा है मित्रों, अपने आप में बहुत अद्भुत महिमा है। दोस्तों, अगर आप ढैया से साढ़े सती से परेशान हैं तो दोस्तों आपके लिए मैं यंत्र बता रहा हूँ। इस यंत्र के द्वारा आप आराम से छुटकारा पा सकते हैं शनि की ढैया से। कोई भी व्यक्ति हो, किस किसी भी प्रकार की साढ़े सती हो या शनि की ढैया हो, उससे छुटकारा पा सकते हैं और शनिदेव आपसे खुश हो जाएंगे और शनिदेव की कृपा आपको प्राप्त हो जाएगी। तो दोस्तों क्या है उपाय, आपको बता देते हैं। दोस्तों एक यंत्र है दोस्तों जो कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। इस यंत्र को, जी हाँ दोस्तों, इस यंत्र को, जी हाँ दोस्तों, इस यंत्र को आपको शनिवार के दिन लोहे या फिर तांबे के पत्र पर या फिर भोजपत्र पर या या किसी सादे कागज पर विधिवत पूजन करके धूप दीप करें अथवा इसे अष्ट गंध से लिखकर किसी ताबीज में भरकर, चांदी हो या लोहे की हो, उसमें भर करके धारण करें। इससे दोस्तों आप जो है साढ़े सती से छुटकारा पा जाएंगे, शनि की ढैया से छुटकारा पा जाएंगे। यह अत्यंत लाभदायक है, इसका प्रयोग करिए, आपको लाभ अवश्य होगा मित्रों। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दोस्तों शनि पीड़ा को वही समझ सकता है जिसने यह भुगती हो। तो दोस्तों आराम से आप जो है इस कार्य को जो है ठीक कर से ठीक कर सकते हैं। साथ ही साथ दान पुण्य करिए, किसी के साथ अन्याय मत करिए, सभी के बारे में कल्याण के बारे में सोचिए, सभी का जो है आदर करिए और किसी के साथ अन्याय मत करिए। अगर आपके समक्ष किसी का किसी के साथ बुरा हो रहा है तो आप उसका विरोध करिए। बस दोस्तों शनि की जो ढैया है, जो साढ़े सती है, ऑटोमेटिक हट जाएगी। और दान पुण्य करते रहिए, पशु पक्षियों को अन्न दाना देते रहिए, आपका कल्याण होगा। आपने वीडियो देखी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।